कहानी फूलन देवी की। फूलन देवी सबसे खतरनाक महिला डाकू ग्रुप में जानी जाती थी, जिसे वक्त और हालात ने उनको डाकू बनने पर मजबूर कर दिया था। फूलन देवी ने अपने साथ हुए अत्याचार और रेप का बदला लेने के लिए इसमें कदम रखा था। कहा जाता है कि फूलन देवी ने लगभग 21 ठाकुरों को एक लाइन में खड़ा करके एक साथ गोली मार दी थी। सन उन्नीस सौ तिरासी में इंदिरा गांधी के अनुरोध करने पर फूलन देवी ने खुद को सरेंडर कर दिया था। इसके बाद ग्यारह साल की सजा मिली, जिसे काटने के बाद वह आम ज़िंदगी जीने लगी थी। फिर वह राजनीति ज्वाइन कर ली। वह मिर्जापुर से लोकसभा के लिए दो बार चुनाव लड़ी और सांसद भी रही। फिर दो हज़ार एक में दिल्ली में सरकारी आवास के बाहर उनको गोली मारकर हत्या कर दी गई। दोस्तों, आपको क्या लगता है उनके साथ अच्छा हुआ या बुरा हुआ? कमेंट में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक कर देना।